कि दस अजार से नीचे अगर आप एक साउंड बार देख रहे हो तो आज मेरे पास है बोट अवानते बार कोड फिलिपकार्ड के तुरू या फिर बोट के ओफिशल वेबसाइट से आप इसको खरीच सकते हो जो करन्ट प्राइस पॉइंट है नो जार चार सो नन्याड़ यह साउंड बार बोट के 160 वोट के साथ में आता है तो धमाकेदार बेस का जो एक्सपिरेंस वह तो आपकुछ के साथ में मिले गाई साथी साथ यहाँ पर आपको वायरलेस कनेक्टिविटी भी देखने को मिलती है मतलब वायर बगर का जंजटी खतम तो सारी जीज़ों को विल वैसे तो प्लास्टिक का है बट काफी सॉलिड प्लास्टिक का यूज किया है फ्रंट के अंदर मैटल की ग्रिल दी है सेंटरल में बोट की बेजिंग है और एक वाइट एलेटी डिस्प्ले भी दिया है जहां से आप सारी फंक्शनलेटी को देख सकते हैं और लुक्स को तो लेफ्ट और राइट के अंदर फिजिकल कीज भी दिये जिससे इसको ओन ओफ कर सकते हो इसके अलावा कंट्रोल के लिए कुछ असेंशल फिजिकल कीज भी दिये कनेक्टिविटी के लिए पीछे की तरफ काफी सारो ऑप्शन है लाइक ऑक्सिन ऑप्टिकल पोर्ट एचडियमाई और एरसी और इसके लावा यूसबी पोर्ट इसके लावा यहां पर लेटेस्ट ब्लूटूथ 5.3 का सपोर्ट है तो कनेक्टिविटी आपको बहुत ही ब एस्थेटिक लूक है और सबसे खास फीचर यह जो सब वूफर है ना एक वायरलेस सब वूफर है डोरी का जंजट खतम जहां पर भी चाहो रूम में इसको यूज कर सकते हो और बेस का पूरा मजा ले सकते हो फ्रंट को छोड़कर ऑवराल वूडन कैबिनेट है पीछे की अलावा प्रिसेट बटन और ओन उफ का बटन भी आपर दिया है कनेट करना बहुत ही आसान है दोनों डिवाइस को प्लग इन करना है और बस इन्पुट के तुरूब ब्लुटूथ और अच्छे इमाई को सेलेट कर सकते हो इसके अलावा कंट्रोल के लिए आपको एक कॉं सबसे पहले मैं इसको अपने फोन से कनेट कर लेता हूं उसके बाद मैं इसको टीवी से कनेट करेंगे हैं HDMI के तुरू क्योंकि HDMI के तुरू आपको जो साउंड क्वालिटी वह और ज्यादा इन्हेंस देखने को मिलती है बाई साउंड क्वालिटी इसकी बहुत ज़्यादा जबरदस है लाउडनेस तो बिलकुल एक नमबर है कोपिराइट इस्चु को वेजर से बोलिवूड और पंजाबी सॉंग्स को में आपर ज्यादा देर तक प्ले नहीं कर सकता अगर आपको इनका पूरा सेंपल देखना है तो नीचे ड्राइव का लिंक देदूँआ वहां से डारेक्ली आप जागर चेक आउट कर सकते हो और डिस्ट्रोशन बिल्कुल नहीं है 100% वोल्यूम पर मैंने इसको ट्राइ करके देखा है साउंड बिल्कुल भी नहीं फटता जैसे मैंने वोल्यूम को यहाँ पर इंक्रेस किया आपको देख सकते हो डिस्ट्रोशन बिल्कुल भी नहीं है अब इसके बाद में HDMI के थुरू आपको जो sound output को थोड़ा और बेटर देखने को मिलेगा तो वो चीज भी मैं यहाँ पर आपको सुना देता हूं वोकल्स काफी क्लियर सुनाई देते हैं बैग्ग्राउंड सेप्रेशन बहुत ही अच्छे से किया है और सबसे बड़िया चीज भाई बेज जो है बहुत जादा स्ट्रोंग है पर आपको बहुत ही किंजर सुनाई देते हैं अब अलग से यहाँ पर आपको चार प्रिसेट मोड मिलते हैं जैसे कि म्यूजिक न्यूज मूवी और 3D साउंड जो 3D है वो यहाँ पर काफी ज्यादा बैटर है क्योंकि वहाँ पर जो साउंड आउट पुट है वह काफी ज्यादा अप्टमाइज है और सुनने में बहुत ज्यादा बैटर लगता है साउंड के लिए मैं सिर्फ इतना बोलना चाहूंगा के भाई एकदम जबरदस डिवाइस है साउंड को लेकर ये डिवाइस आपको बिल्कुल भी डिसपोइंट नहीं करेगा आग बंद करके आप इसको खरीच सकते हो जो बैस बाइल लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप कर सकते हो फिल्हाल के लिए इस वीडियो के अंदर बस इतना है कोई भी सवाल है आपका तो नीचे कॉमेंट सेक्षन में आप मुझे पूछ सकते हो या फिर इंस्टाग्राम के उपर पिंग भी कर सकते हो और वीडियो कर देना और इस एंट्रस्टिंग वीडियो के लाप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो और देड़ लाग की जो फैमिली हो बहुत ही जल्दी कंप्लेट करने वाले तो वह भी आप बहुत ही जल्दी करवाद हो या बागी मैं मिलता हूं किसी नए वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ में तब तक के लिए जैहिन जय बारत